21 सतंबर की क्रांती की सफलता हर मायने में यमन के लोगों के लिए एक बड़ी उपलब्दी है ये बात अंसार अल्ला अंदोलन के नेता सयद अब्दुल मलिकल होती ने दस्वी वर्षकाट पर यमन के लोगों को बदाई देते हुए कही अल होती ने जोर देते हुए कहा कि क्रांती सिर्फ यमन के लोगों की इच्छा से प्रेरित निर्ने था इस क्रांती के डांचे के बीतर लिया गया हर कदम और रुक किसी भी भारी प्रभाव या अस्तशेव से दूर पूरी तरह से यमनी था हूती विद्रोयों ने राजधानी सना पर कबजे की दस्वी वरशकाट के मौके पर एक परेड गायोजन किया इसमें समू के सैकडो सदस्यों ने भाग लिया परेड में शामिल होने वाली लोग वरदी पहने हतियार लिये यमन और फिलिस्तीन के जंडे लहराते हुए कठा हुए इस मौके पर अल होती ने कहा कि बीते दस सालों में धेरो बाधाओं और चुनोतियों के बावजूद यमनी लोग इस खास लमहे के गवा बन गए हैं यमनी नेता ने जोर देकर कहा कि हमारे लोगों ने 21 सितंबर की करांती से एक महान लक्षे हासिल किया है क्रांती का विरोध करने वाली ताकतें जिसका नित्रित अमेरिका और इसराइल कर रहे हैं सबसे बड़ी हार है क्योंकि उन्होंने देश पर सीधा नियंतरन खो दिया है इस क्रांती से सबसे ज़्यादा प्रभावित अमेरिका है क्योंकि उसकी समराज्यवादी मैतोकांशा, देश पर हावी होने और उसके संसादनों का दोहन करने की है अल होती ने अमेरिका, इसराइल और उसके पश्मी संयोगियों पर पिछले कहीं सालों से यमन के खिलाफ व्यापक हमले का अरोप लगाया जिसमें अपरादियों ने सबसे जगन्ने अपराद की है, यमन के लोगों पर पूरी तरह से नाकबंदी कर दी इस हमले से अमेरिका ने अपने एजेंट्स का इस्तिमाल करके यमन पर नियंतरण वापस लेने की कोशिश की हमलावरों का कोई और उदेश्य नहीं था, बलकि देश पर कबजा करना और देश को नियंतरत करना था जबकि वे अपने लोगों की सोतंतरतावला जादी छीन रहे थे दुश्मन देश नियंतरण हासिल करने में विफल रहे हैं क्योंकि यमनी लोगों ने इस सुपलब्दी और उसकी रणनीतिक गयराई को पवित्र माना है साथ ही अल होती ने बड़ा संदेश देते हुए कहा कि देश के पास अत्यदिक उननत शस्त्रागार हैं जो कई देशों के पास नहीं है मिसाइल शमताई इस विकास और प्रभावशीलता का एक परमुक परतीक है यमन ड्रोन परद्योगी की नो सैनिक शक्ती और जमीनी बलों के गठन और विकास के मामले में उननत सर पर है वही हूती नेता ने फिलिस्तीनियों के समर्थन में कहा कि यमनी लोगों का रुक अडिक और द्रिड है वह सभी चुनोतियों, जोखीमों और साजिशों के बावजूद फिलिस्तीनी लोगों के साथ मजबूत एक जुर्ता के साथ खड़े हैं हमलावर गटबंदन की ओर से लगाए गए बयानक अपरादों और गंबीर नाकाबंदी के बावजूद यमनी लोगों ने फिलिस्तीनी मुद्दे के प्रतियपनी प्रतिबदता में कभी कमी नहीं की है साथ ताहिक 10 लाख लोगों की सभाएं लगबग बिना किसी रुकावट के जारी रहती हैं यमनी लोगों ने फिलिस्तीन पर अपना रुक नहीं छोड़ा है ना ही वे आर्थिक या मानविय दबावों से प्रभावित हुए हैं यमनी लोग इसराइल की और से फिलिस्तीनियों के खिलाब नरसंहार किये जाने के दोरान चुप चाप नहीं बैठे हैं इस बीच दो हाइपरसोनिक मिसाइलों को तेल अवीव में एक सैने लक्षे पर हमला करने में सफलता मिली है जिसको लेका यमन के सर्वोष राजनितिक परिशत के परमुक फील्ड मार्शल ने अपने रोकेटरी बलो को बदाई दी महदी महमत अलमशाथ ने कहा कि मिसाइल ने अमेरिकी ब्रिटिश और इस्राइली डिफेंस सिस्टम की सबी लेयर्स को बाइपास कर लक्षे पर निशाना साधा इस दोरान यमन के सर्वोष नेता ने चेतावनी बरे लहजे में साफ किया कि आने वाले दिन आश्चर्यों से बरे हैं जब तक गाजा पर हमला और घेरा बंदी जारी रहेगी तब तक हमारे अबियान भी जारी रहेंगे दुनिया की कोई भी ताकत हमें इस निर्णे से नहीं रोक पाएगी चाहे कुछ भी हो जाए बता दे कि यमन साल 2014 से विनाशकारी संगर्ष में फसा हुआ है 21 सितंबर 2014 को हूती विद्रोयों ने कई उत्री परांतों पर कबज़ा किया था इसके बाद अंतराश्टी स्थर पर मानेता प्राप्त यमनी सरकार को राजधानी सना से बाहर जाना पड़ा था हूतीयों का अब भी उत्री लाकों के अधिकान शिस्थो पर नियंतरन कायम है इसमें सना और राणीतिक रूप से एहम लाल सागर बंदर का ओदेदा शामिल है हुआ हुआ है